शिक्षक शिक्षा के जिज्ञासुओं, नमस्कार, आपका स्वागत है डॉक्टर पवन शुक्ला एजुकेशनलिस्ट के यूट्यूब चैनल पर। आपको ज्ञात ही है कि हम लोग शिक्षा शास्त्र विषय की चर्चा कर रहे हैं, जिसमें शिक्षा की दार्शनिक पृष्ठभूमि का जानने का प्रयास हम लोग कर रहे हैं। इस समय जो हमारा प्रकरण चल रहा है वो जैन शिक्षा दर्शन का चल रहा है। जैन शिक्षा दर्शन के अंतर्गत इस आज के वीडियो के अंक में हम जानते हैं कि जैन दर्शन में छात्र संकल्पना क्या कही गई है, छात्र के बारे में जैन दर्शन अपने क्या विचार रखता है, आइए इसको जानने का प्रयास करते हैं। तो हम जानते ही हैं कि संसार के जो सभी जीवों में मनुष्य सबसे ऊंचा है। इसका कारण यह है कि इसमें पांच इंद्रियां हैं और एक छठी इंद्रिय मन भी है। आपको पता है बहुत सारे प्राणी ऐसे हैं जिनमें एक ही इंद्रियां हैं या फिर पांचों इंद्रियां होने के बाद मन नहीं है, और वे अपना जीवन जो है भूख प्यास जैसी छोटी मोटी आवश्यकताओं को बिताने में ही, पूरी करने में ही बिता देते हैं। मन एक छठी इंद्रिय होने के कारण मनुष्य क्या है, अपने व्यवहारों को नियंत्रित कर लेता है और शिक्षा के द्वारा बालक के व्यवहार को जो है उच्चतर जीवन की ओर प्रेरित किया जा सकता है। बालक का व्यक्तित्व दो तत्वों से बना है। पहला चैतन्य है यानी आत्मा यानी जीव, और दूसरा जीवात्मा, दूसरा जो है पुद्गल। आप जानते ही हैं कि पिछले वीडियो में आप देखे होंगे तो आपको पता ही होगा कि जो आत्मा कहा जाता है वही बद्ध बद्ध आत्मा है। जब बद्ध आत्मा हो जाती है तो जीवात्मा हो जाता है। और दूसरा पुद्गल से निर्मित शरीर है। आत्मा शरीर और इंद्रियों से भिन्न एक चेतन सत्ता है। आत्मा जो है शरीर और इंद्रियों से भिन्न एक चेतन सत्ता है। बालक का शरीर जो मिलता है उसको उसके पूर्व जन्मों के जो पहले के कर्म हैं उन कर्मों का प्रतीक है। और यह संसार कई पौद्गलिक यानी भौतिक परमाणुओं से बना हुआ है। और प्रत्येक बालक का शरीर जो है उसका वातावरण अनेक पौद्गलिक परमाणुओं का ही मिश्रण होता है। कर्म भी पौद्गल भी हैं। जैन धर्म में आपने देखा होगा कि कर्म को भी पौद्गल ही माना जाता है। व्यक्ति जिस प्रकार के कर्म करता है उन कर्मों से संबद्ध पुद्गल जीव को आवृत करते हैं तथा अगले जन्म में उक्त कार्मिक पुद्गल से निर्मित शरीर को जीवात्मा धारण करता है। जो कार्मिक शरीर होती है, पिछले वीडियो में आपको बताया मैंने कि वही सूक्ष्म शरीर होती है। यह जो स्थूल शरीर है, जो पुद्गलों से निर्मित शरीर है, भौतिक पदार्थों से जो बनी हुई शरीर है, यह नाशवान है। लेकिन जो सूक्ष्म शरीर है वह कर्मों को इस जन्म से उस जन्म तक, अगले जन्म तक लेके जाता रहता है। तो वही जो कार्मण शरीर ही सूक्ष्म शरीर का रूप ग्रहण करता है। और जीव जानते हैं, जीव की प्रकृति ऐसी है, वह जिस प्रकार का शरीर मिलता है कर्म के हिसाब से उसमें अपने आप को समाहित कर लेता है। और सभी बालकों की आत्मा समान और नित्य होती है। जो भिन्नताएं दिखाई देती हैं वह कर्मजनित होती हैं। शरीर के लक्षण हैं। पूर्व जन्म से के संचित कर्मों के कारण सभी बालकों का विकास एक समान नहीं होता है, नहीं हो सकता है। कर्म जन्म, कर्मजन्य असमानताओं, यहाँ जन्म जो लिखा गया उसको जन्य समझिएगा कि जो कर्मजन्य असमानताओं को ध्यान में रखकर अध्यापक प्रत्येक बालक के लिए पाठ्य सामग्री का संयोजन करता है, प्रयास करता है कि जितने बालक हैं सबके लिए अलग अलग पाठ्य सामग्री का व्यवस्था की जाए और अलग शिक्षण विधि का भी संयोजन किया जाए, क्योंकि जो प्रत्येक बालक की प्रकृति है उसको अपनाना पड़ता है। और क्योंकि कोई बालक कोई बालक जो है स्थूल के माध्यम से ज्ञान प्राप्त करता है तो मतलब सामने जो बड़ी चीज़ें दिखाई देती हैं उनसे ही शिक्षा है, तो कोई तर्क से सीख लेता है, किसी छात्र को अधिक समय लगता है तो किसी को कम समय लगता है। तो इन सब भिन्नताओं को स्वीकार करते हुए शिक्षक यह कभी नहीं बोलता कि इसमें निहित चेतन तत्व एक ही है, जो चेतन तत्व आत्मा है एक ही है। जैन दर्शन जीवों की अनेकता को स्वीकार करता है। उपनिषद या वेदांत के समान आत्मा की समानता पर विश्वास रखते हुए भी यह आत्माओं को एक नहीं मानता है। यह प्रत्येक छात्र के अद्वितीय अस्तित्व को स्वीकार करता है और सबके शरीर स्वतंत्र आत्मा, सबका अपना व्यक्तित्व, सबके अपने कर्म हैं और उनके अपने निर्णय हैं। अपनी नियति का वह एकमात्र नियंता है और नियामक है। कोई बाहरी कर्म, कर्मों, उसके कर्मों पर नियंत्रण रखने वाला नहीं है, वह किसी के प्रति जिम्मेदार नहीं है। यानी जो आपने देखा अभी हमने बताया कि जो उसमें आत्मा में एक समानता भी है, लेकिन जैन दर्शन स्वीकार करता है कि सब लोग जितनी आत्माएँ हैं सब अलग-अलग हैं। यही इसीलिए आपको मैंने स्यादवाद बताया है पिछले वीडियो में, आप देखिएगा अनेकांतवाद। तो अनेकांतवाद यही कहता है कि जितने लोग हैं सबके अलग-अलग अस्तित्व हैं और सब अपने अपने अस्तित्व के जिम्मेदार स्वयं हैं। तो उसके किसी बाह्य सत्ता ईश्वर जैसी बात को स्वीकार नहीं करता, बल्कि ईश्वरत्व की बात स्वीकार करता है कि आप मैक्सिमाइज करेंगे, अपने आप को जगाएंगे, अपनी चेतनता को जितना जगाएंगे उतना ही अधिक आप ईश्वर के करीब होंगे। किसी आदेश या भय के कारण उसे कर्म नहीं करना पड़ता। वह स्वतंत्र इच्छा और शक्ति वाला प्राणी है, उसे अपना स्वयं निर्णय लेना है, उसमें स्वतंत्र रूप से चुनाव करने की क्षमता है, सामर्थ्य है। छात्र ही कर्मों का कर्ता है और भोक्ता भी है। जो कर्म है उसका कर्ता भी छात्र स्वयं है और उसका भोक्ता भी स्वयं है, क्योंकि वो कर्म किसी और के द्वारा नहीं किए जा रहे हैं और फल भी किसी और को नहीं मिलने वाला है। कर्म का फल स्वयं उसको ही मिलेगा जो कि कर्म करने वाला है। स्वतंत्रता के संदर्भ में जैन दर्शन, जो विद्यार्थी की स्वतंत्रता है, इस संदर्भ में जैन दर्शन एक बृहद दृष्टिकोण रखता है। वो जो अस्तित्ववाद और कुछ विचारधाराएं मिलती हैं उनके समान मिलता है उसकी विचारधारा। और ज्ञान जीवन का लक्षण होता है, जीवात्मा को उसके ज्ञान से पृथक नहीं किया जा सकता है। ज्ञान कोई बाह्य वस्तु नहीं है। शिक्षा के द्वारा हम जीवात्मा में विद्यमान जो पुद्गलों से घिरे हुए ज्ञान का क्रमशः अनावरण कर सकते हैं, यानी जो अज्ञान का पर्दा है आप उसको हटा सकते हैं, कोई नया ज्ञान उसमें प्रवेश नहीं कर सकते हैं। विद्यार्थी जो है अनंत ज्ञान से युक्त है, विद्यार्थी में अनंत ज्ञान है, उसमें ज्ञान की सीमाएँ बहुत हैं। वह ज्ञान के लिए किसी बाहरी चीज़ पर निर्भर नहीं है, बल्कि उसमें ज्ञान पर्याप्त रूप से है। बस हमको करना क्या है, एक शिक्षक को या फिर आप जो भी समझ लें, एक जो उसको जागृत करने वाला है, उसको करना क्या है कि धीरे धीरे ऐसा प्रयास करना, ऐसी व्यवस्था करना है कि उसके अज्ञान के जो पर्दा है, आवरण है, अज्ञान का आवरण उसके ऊपर से हटाया जा सके। जैन दर्शन में शिक्षार्थियों को दो स्तरों में विवेचन मिलता है। पहला श्रमण कहलाता है। श्रमण जो होता है वह श्रमण की शिक्षा का प्रयोजन आत्म कल्याण होता है। उसके लिए कठोर संयम का प्रावधान होता है। वह जो सीखता है उसे व्यवहार में प्रदर्शित करता है, वह महाव्रती कहलाता है। शिक्षित व्यक्ति के जो लक्षण उद्देश्य के संदर्भ में आपने देखा है, उनको महाव्रती में अनिवार्यता पाए जानी चाहिए। जो पंद्रह महाव्रतों, जो पांच महाव्रतों का अक्षरशः पालन करने वाला होता है, उसका जो श्रमण होता है उसका जीवन स्वयं के लिए न हो करके समाज के लिए होता है। वह जो कुछ भी करता है अपने लिए नहीं करता है, बल्कि समाज के लिए करता है। वह इसी संदर्भ में समाज के लिए हित के जीता है और अपनी आत्मोन्नति भी करता रहता है कर्मों के द्वारा कि लोगों का उद्धार करता रहता है, लेकिन अपनी आत्मोन्नति यानी अपना जो है चेतनता उसको बढ़ाता रहता है। उसकी शिक्षा परमार्थिक होती है, वो संन्यासी होता है, सदा सत्याचरण सत्याचरण करता है, कभी झूठ नहीं बोलता है, चोरी से बचता है, ब्रह्मचारी होता है और किसी भी प्रकार का जो धन संपत्ति नहीं रखता है। दूसरा जो होता है वह श्रावक कहलाता है। श्रावक जो है इसकी शिक्षा जो होती है सांसारिक जीवन को पवित्रता के साथ जीवन के जीने के लिए होती है, वह अणुव्रती कहलाता है। उसका जो अर्थात उसके व्रत जो है श्रवण की व्रत की तुलना में सरल होते हैं। इसकी शिक्षा सुखी गृह जीवन व्यतीत करने के लिए होती है। इससे अध्यापक अपेक्षा करता है कि वह जैसा भी जीवन बिताए उसमें पांच जो व्रत हैं उनका सूक्ष्म और सीमित रूप से प्रतिबिंब होना चाहिए। वह संसार में रहता है, इसलिए जीवन से हर प्रकार की जो हिंसा को समाप्त करना, मिटाया जाना संभव नहीं है, लेकिन उसे सीमित किया जा सकता है। अनेक प्रकार की जो अनावश्यक हिंसा है जो हम आए दिन करते रहते हैं उसको रोकना चाहिए, उससे बचा जा सकता है। और यही बात सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह आदि के बारे में भी लागू होती है। यह पारिवारिक, सामाजिक, राजनैतिक व्यवसाय जो है जीवन के हर पहलू में हिंसा, सत्य, अस्तेय, निर्मलोपता, अपरिग्रह का अनुपालन करने का प्रयास करना चाहिए उसे। जैन दर्शन में छात्र के लिए अत्यंत कठोर अनुशासन का प्रावधान किया गया है, क्योंकि इसकी मान्यता है कि ज्ञान तभी प्राप्त किया जा सकता है जबकि ग्रहणशीलता हो। और जैन दर्शन में शिष्य के प्रति, शिष्य से गुरु के प्रति समर्पण का भाव माना जा, मांगा जाता है, अपेक्षा की जाती है कि विद्या प्राप्त करने के लिए पहली शर्त है कि शिष्य विनीत हो।
उत्तराध्ययन सूत्र में शिक्षार्थी के निम्नलिखित पंद्रह गुणों का वर्णन किया गया है कि गुरुजनों के साथ विनम्रता से वार्तालाप करता हो, उनसे नीचे आसन पर बैठता हो, चपल न हो, निष्कपट भाव से बर्ताव करता हो, कौतुक या मस्करापन उत्पन्न न करता हो और तथा उनमें अनावश्यक रुचि न लेता हो, गुरुजनों का अपमान न करता हो, कलह उत्पादक बातें न करता हो, अर्थात झगड़ालू प्रकृति का न हो, मित्रता का निर्वाह करता हो, ज्ञान प्राप्त करके गर्वोन्मत्त न हो जाता हो, गुरुजनों में स, के सदा दोष ही न देखता हो, मित्रों पर क्रोध न करता हो, अप्रिय मित्र के भी गुणों को परोक्ष रूप से ग्रहण करता हो और कहता भी हो, वाग युद्ध और शारीरिक युद्ध न करता हो, दोनों से दूर रहता हो, शिष्टाचार का पालन करता हो, आवश्यक लिहाज करता हो, इंद्रियों पर विजय पाया हुआ हो। इस तरह से जो छात्र लक्षण दिए गए हैं आज के मनोवैज्ञानिक शिक्षण प्रक्रिया में अनुकूल नहीं है, लेकिन ये जैन दर्शन एक अधिनायक वाली सामाजिक व्यवस्था में ठीक बैठता है। लोकतंत्र शिक्षण प्रक्रिया में स्वाभाविक जिज्ञासा, वाद विवाद, पारस्परिक व्यवहार, निर्भीकता आदि बातें जो हैं अभिनय की निशानी नहीं मानी जाती, बल्कि शिष्य के गुण माने जाते हैं। तो इस प्रकार से आपने जो देखा कि जो छात्र संकल्पना है, एक छात्र संकल्पना के संदर्भ में जो जैन दर्शन है ये बृहद संकल्पना रखता है, बृहद दृष्टिकोण रखता है। वह अनेकांतवाद के लक्षण इसमें आपको मिलते हैं, जो श्रवण है और जो श्रामक हैं, इस तरह के जो उसमें अनेकांतवाद की बात करता है कि जितने भी सृष्टि के लोग हैं सब में अलग-अलग गुण पाए जाते हैं और सब में जो अद्वितीयता है उस अद्वितीयता को यह स्वीकार करता है। इसलिए जैन दर्शन को एक शिक्षा छात्र संकल्पना के संदर्भ में एक बृहद दृष्टिकोण मिलता है। इसमें आप लोगों ने जो छात्र संकल्पना को सुना, देखा, समझा, जो भी बातें आपको कहना हो कमेंट बॉक्स में आप कहिएगा। आप चैनल लाइक करने, शेयर करने, सब्सक्राइब करने पर भी विचार कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।